हलो फ्रेंज़, मैं साबिरा मुकाती एक हाउस फाइफ और मोधिकेश की एक बिजनस कंसल्टे mirror आज मैं आपके सामने लेके आई हूँ सोल फ्लेवर, मोधी केर का सोल फ्लेवर का हल्दी पाउडर मसाले एक हाउसवाइब के लाइट में कितनी इंपोर्टन्स रखते हैं आपको पता है क्योंकि मसालों के बगेर तो खाना ही नहीं बनता और मसाले अगर ताजा और सुद्ध हो तो खाने का स्वाद और खुश्पू दोनों ही बढ़ जाता है और आज मैं जिस मसाले के बारे में बताने जा रही हूँ वो है हमारा सोल फ्लेवर का हल्दी पाउडर आपको पता है कि हल्दी में कौर्कुमीन नाम का नशे जो की एंटि कैंसल और से चेंट रोगों के बारे में बताया गया है वात कफ और और कफ ये तीनों बात जड़ित कप जड़ित रोग और पित जड़ित रोग तीनों जो रोग है उसको ठीक करने की श्यमता रखता है यह करकुमिन लेकिन हल्दी जो हम इस्तमाल करते हैं वो शुद्ध होना बहुत ज़रूरी है पहले लोग हल्दी रो हल्दी को घर में लाके सुखाते थे और फिर उसका लेते हैं मैं भी मैं भी जब मोधी केर से नहीं जुड़ी थी 18 महीं पहले मोधी केर से जुड़ी इससे पहले मैं भी यह मार्केट का ब्रांड में फ्रेंड्स मैं किसी भी ब्रांड की बुरा ही नहीं कर रही हूं मैं जिस्ट बता रही हूं कि मैं यह ब्रांड का एक बहु 4.85 रुपीज पर केजी तो मैं अपनी जानकरी से बहुत अच्छी चीज इस्तवाल कर रही थी अपनी जानकरी से लेकिन जब मैं मोधिकर से जुड़ी तो मैंने soul flavor के healthy powder इस्तवाल करना चालू किया फिर मैंने एक दिन इसका demo मैंने सोचा कि मैं क्योंच having कि yine देमो करके देखते हैं तो मैं क्यों राइं करूं तो फिर्द मैं ने जो बो किया आपको मैं देमो करके लिखाना चाहती यह मार्केट का मैंने दो ग्लास में पानी दिया है और यह एक चमच मार्केट का हल्दी पाउडर इसमें एड कर रहे हूँ और दूसरी तरफ यह देखिे यह हमारा पाउच है ये एक बर हम कपो लोगे ऐसे करने हो और फिर वापस इस पाउच को डाल के आप सील पैक कर सकते हैं तो इसमें आपके मसाले ताजी और हमेशा इसका जो फ्लेवर है वो पैक रहेगा खुलेगा नहीं मतलब एर टाइप पैक रहेगा और यह देखिए मैं मौधी केर का सोल फ्लेवर का हल्दी पाउडर डाल रही यह मार्केट का है मार्केट का एक जानमाना बहुत अच्छा मेरी जानकारी में जो था बहुत अच्छा हल्दी पाउडर जो मैं पहले यूज़ करती थी और यह हो देखिए अक्सर क्या होता है मार्केट से हम जो भी ब्राइंट यूज़ करते हैं अक्सर देखा गया है दे अगर देख सकें लीजिबवर किस तरीके से जो मार्केट में जो होता है प्रॉडक्ट देखिए यह कैसे लेर बन रही है यह पूरी कि पूरी dust की या इटा की या फिर कोई भी गंदगी एड़ किया हुआ देखे और हमारा जो है ये पूरी तरीके से देखे आप देख सकते हैं ये पूरी तरीके से दोनों में फर्क आप देख सकते हैं दोनों के कलर में भी फर्क देख सकते हैं और इसका उपर जो dust और गंदगी है वो भी देख सकते हैं और यह कितना pure और कितना साफ सुतरा है आप देख सकते हैं और friend मैं आपको बताना चाहरी हूँ क्योंकि हमारा जो भल्दी जो है वो हमारे पाचन क्रिया को भी ठीक रखता है तो हमारा खाना जो है जो हम खाना खाते हैं वो हमारे पेट में जाता है और हमारे स्टॉमक में हमारे स्टॉमक में जो मतलब जूसर सिक्रेट होते हैं वो एसिविक नेचर के होते हैं तो यह में मार्केट का एक एसिद है जो एसिद हमारे पेट में बनता है वही एसिद में मार्केट से खड़ित के लाई हूँ देखें मैं एड कर रही हूँ और इसमें भी में एक धकन इसमें भी मैंने एक धकन एड किया है और इसमें भी मैंने एक धकन एसिद एड किया है लेकिन आप देख सकते हैं जैसे ही यह इसमें एसिद एड किया देखें यह पूरी तरह से अपना प्रॉपर्टी चेंज कर दिया क्योंकि इसमें मिलावट है, इसमें गंदगी है, यह प्योर हल्दी है ही नहीं, तो आप मेरे को बताओ, यह क्या खायरा पहुंचाएगा, और हमारा मोधिकेर का हल्दी, एसेड जाने के बाद भी देखिए, यह जैसा कत ऐसा, पासे दिखो, पासे दिखो, उतना ही सुध है, उतना ही प्योर है, एसे डालने के बाद भी, तो यह पूरी तरीके से हमारा हमको बेनिफिट पहुंचाएगा, और यह देखिए, इसका कलर आप देख सकते हैं, पूरी तरीके से चेंज हो चुका है, तो यह हमको क्या फाइदा पहुंचाएगा, बस प्रेंग्स, मैं भी ब अपने परिवार बालों को सुरक्सित रख सकते हैं, थैंक यू, यही बताना चाहरी थी, अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगा, तो इसे लाइक करें और सब्सक्राइब करें, गुड़ मॉदी के मॉर्निंग,